हेलो, आपका हमारे चैनल Dr Puneet Dhawan में बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आप हमारी हर लेटेस्ट अपडेट पा सकें।
स्वागत है आप सभी का Karma Ayurveda के YouTube channel पर। आपके साथ मैं हूं विशाखा। इस चैनल पर आप किडनी से जुड़ी हर तरह की जानकारी आसानी से ले सकते हैं और आज का हमारा टॉपिक है कि क्या स्ट्रॉबेरी किडनी पेशेंट्स के लिए फ़ायदेमंद है या नहीं। किडनी पेशेंट्स के लिए डाइट का ध्यान रखना ज़रूरी होता है, इसीलिए उन्हें अपनी डाइट में फ्रूट्स और vegetables इंक्लूड करने चाहिए। इसके लिए पेशेंट्स डॉक्टर या डाइटिशियन की भी सलाह ले सकते हैं। अब आपको बताएंगे कि किडनी पेशेंट्स को स्ट्रॉबेरी क्यों कंज्यूम करनी चाहिए। फर्स्ट, स्ट्रॉबेरी में कई तरह के antioxidants होते हैं जो किडनी को साफ करने में हेल्प करते हैं और किडनी को हेल्थी रखते हैं। पेशेंट्स डेली 2 स्ट्रॉबेरीज खा सकते हैं। ये न सिर्फ किडनी के लिए हेल्थी होता है बल्कि इससे बॉडी के टॉक्सिन्स भी बाहर निकलते हैं। सेकेंड, स्ट्रॉबेरी में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज होती हैं जो हार्ट डिजीजेस और कैंसर से बचाती हैं। स्ट्रॉबेरी में vitamin C होता है जो swelling को रोकने और अर्थराइटिस के सिम्टम्स को कम करने में हेल्प करता है। थर्ड, स्ट्रॉबेरी manganese और फाइबर का अच्छा सोर्स है। हाई फाइबर फूड्स का इंटेक बढ़े हुए uric acid को कम करने में हेल्पफुल होता है। जिन किडनी पेशेंट्स का uric acid level बढ़ा हुआ है वो इसे कम करने के लिए स्ट्रॉबेरी खा सकते हैं। फोर्थ, स्ट्रॉबेरी में लो सोडियम होने की वजह से हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम नहीं होती। हाई ब्लड प्रेशर और हाई शुगर लेवल किडनी खराब होने के मेन रीजन होते हैं। लास्टली, स्ट्रॉबेरी में लो पोटेशियम और फॉस्फोरस होता है। इसमें 120 मिलीग्राम पोटेशियम और 13 मिलीग्राम फॉस्फोरस होता है, इसीलिए स्ट्रॉबेरी को डाइट में ऐड करना चाहिए। तो ये थी किडनी पेशेंट्स के लिए स्ट्रॉबेरी से जुड़ी कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आप या आपका कोई अपना इस बारे में और जानकारी लेना चाहता हो या किडनी की किसी समस्या से जूझ रहा हो तो आप Karma Ayurveda किडनी केंद्र में संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए आप हमारे नंबर, ईमेल और केंद्र का पता डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, ये इन्फॉर्मेशन अगर उपयोगी लगी हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.
अगर आप भी किडनी डायलिसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से, तो आप भी Dr Puneet Dhawan से संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है G20 NDM 1, plot number B234, opposite NIMS, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi 110034। हमारे फोन नंबर्स हैं 09871712050, 011 4264 4274। हमारी ईमेल आईडी है doctor@karmaayurveda.com। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।